उत्रप्रदेश की नौएडा ओथोरिटी की टीम ने ओम मैक्स सुसाइटी पहुँचकर महिला से बचसलू की करने वाले नेता श्रीकांत त्यागी के अवैध निर्माण पर भुंडोजर चल गया आरोपी त्यागी ने अपने फ्लैट के असपास अवैध निर्माण कर रहा था आरोप है कि खुद को बीजेपी नीता बताने वाला श्रीकांत त्यागी सुसाइटी का मेंटेनिस चार्ज भी नहीं देता था और ऑथोरिटी की नोटेस को अपने रसूख से रुखवा देता श्रीकांत त्यागी के अवैध निर्माण की शिकायत 2019 से सुसाइटी में रहने वाले लोग कर रहे थे लेकिन अपने रसूख के चलते वह कबजा हटाने को तयार ही नहीं था लेकिन आज जब उसका अवैध निर्माण हटाय गया तो सुसाइटी में रहने वाली महिलाओं इतालिया बजा कन्वेडा ऑथुरिटी की पुलिस करवाई का स्वागत किया वहीं पुलिस को आरोपी शिकांत त्यागी की कई लोकेशन भी मिली है इसके साथ ही सांसद महेश शर्मा ने इस पूरे मामले को लेकर कहा कि मुझे शर्मिंदगी महसूस हो रही है पता कर ये 15 लड़के सुसाइटी में कैसे घुसे इससे बड़ी शर्म की बात नहीं हो सकती है अच्छी हमके कमिश्टर से मैं जब लाकुमार को फोन किया जब रनविजे को तब यहां पुलिस आई है मेरे जिलाद्धेर शाम यहां पर है हमें शर्मिंदगी महसूस हो रही है ये कहते हो हमारी सकार इसके बड़ी शर्म की बात नहीं हो सकती है